हेलो दोस्तों यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत करता हूँ और आज का जो सेशन है उस सेशन में मैं एक लिटरेचर के एक लिटरी टर्म्स के लिए सेशन लेके आया हूँ आपके पास और वो लिटरी टर्म्स कुछ ऐसा टर्म्स है कई एक बार हम बहुत छोटी छोटी चीजों को नहीं जानते हैं और सिर्फ रट लेते हैं और वो लिटरी टर्म्स रिलेटेड है एक फ्रेज से आपने सेश्पेयर को यह ज подар मैं लोगों कहते हुए कि लिए बार्ड क्या लेकिन आज का जो हमारा पूरा discussion है वो what is bard, bard क्या होता है और bard की क्या history थी और bard किसे कहते हैं अब वो किस तरीके से समझा जाता है उस पर होगा जो एक बहुत छोटा सा lecture होना है लेकिन ये बहुत important है इसलिए मैं आपके सामने लाया हूँ छोटी छोटी चीज़े literature में जब clarity के level पे आती है तो तब हमें literature और smooth लगने लगता है तो चलिए जानते है what is bard, अगर मैं शुरुआत की बात करूँ तो bard की शुरुआत हुई है लगबग mid 15th century से और mid 15th century में ये poets को एक title दिया जाता था अब वो कौन से poets थे और किन poets से शुरुआत हुई ये जानने की कोशिश करते हैं तो mid 15th century में कुछ professional poets थे, professional यानि की जिनको तंखा मिलती थी जो pay किया जाते थे, जिनको salary मिलती थी और वो थे Celtic societies के poets Celtic societies Ireland में होती हैं और Gales की society में थी जो कि Scotland में भी माने जाते हैं और Wales, Cornwall और Brittany नामक जगा पे professional poets होते थे इन सबके एक संग्रक्षक होते थे जो इनको तंखा देते थे और ये patterns जो हैं, ये patterns इन लोगों को salary देते थे किस बात की, ये professional poets अपने patterns की तारीफ करते थे poem में poem के थूँ, और poem के थूँ उनकी तारीफ हैं की जाती थी और जब भी कोई poem based होती थी वो जातर patterns पहोती थी और उनकी life को आप एक तरीके से प्रसंशा की जाती थी उनकी और उनको eologize किया जाता था, ये समझ सकतें तो ये professional poet थे, तो इस तरीके के लोगों को bard कहा गया शुरुवात में Ireland में जो bard की बात होती है, तो उसे एक learned professional poet माना जाता था जो एक खांदान के पूरी hereditary में चलता था, कि ये इस खांदान में bard है, फिर अगला भी इस खांदान में bard होगा और वो इस तरीके से, Ireland में इनका मतलब होता था कि वो history को generation to generation orally गा के पहुचानी की कोशिश करते थे, उन लोगों को bard कहा जाता था, Irish culture में और 13 century में Wales में basically ये प्रथा जो है बंद हो चुकी थी और उधर mid 17 century में आके ये Ireland में भी बंद हो गए उसके बाद आया mid 18 century, तो mid 18 century में आने आने तक bard का ये जो meaning था, वो Scotland में भी बंद हो गया अब bard का जो ये concept बंद हो गया, तो क्या bard end हो गया literature से? नहीं, bard reappear हुआ, और bard term जब reappear हुआ, तो ये एक Celtic revival moments के रूप में उसके संदर्व में reappear हुआ, उससे relation में, Celtic revival आप सब लोग जानते हैं कि Ireland के जो revivals था, रहने सा था, जिसमें Irish culture को जोडने की कोशिश गई, दुबारा और उसको revive करने की कोशिश की गई और इन सब में आप जानते हूँ, Lady Gregory और W.E. Yates का कितना बड़ा हाथ था और Abbey Theater इसी Celtic revival की देन हैं, आप सबी जानते हैं, जहां सिंज के play को बात में पूरा perform किया गया और बाकी सब, और जिसने Irish culture को एक पूरी दिशा दी तो उस जमाने में, उस संदर्व में भी इसको समझा जा सकता है कि यह reappear हुआ और इनका reappearance का यहाँ पर एक खास संदर्व था कि जो बाहर की power आईरलेंड में को कब जाना चाह रही थी आप जानते हैं कि आईरलेंड में हमिशा से protestant और catholic की एक लड़ाई है और जो protestant हैं उन्होंने catholic पर बहुत जुल्म ढढ़ाए है और बहुत जादा इसमें लड़ाई हुई है और सालों से रहा है तो जो basically जो बाहरी ताकत है Irish culture को निगल रही थी उनके खलाफ खड़े होने के लिए जो पोईट्स रहे तो ये जब reappear वड़ टर्म तो उससमें आयलेंड के संदर मेंसे बार्ड कहा गया यानि कि बाहरी ताकת जो आईरिश कल्चर ला खतम करने की जूगत में थी उनके खिलाफ खड़े होने वाले पोईट्स को बार्ड कहा गया और थॉमस ग्रे के एक महान पोईब आपने सुनी है दबार्ड जो कि एक पिंडारी कोर्ड है तो वो भी एक ऐसी पैशनेट पोईब है जो कंडेंड करती है नॉर्मन जो राजा था किंग एड़ड फस्ट क्योंकि वो वेल्स का कॉंकरर था वेल्स में उसने हमला किया था और पोईब जब ये एंड होती है तो उस पोईब के एंड में जो पोईट होता है नहीं जो बार्ड होता है वो एक माउंटेन टॉप से कूत के जान दे देता है तो ये एक बहुत जवरदस पोईब रही थी तो ये भी एक विरोत करने का जरिया बनी जब बार्ड नामक टम रियपियर हुआ अब आगे क्या इस तरीके की बार्ड की डेफिनिशन गई नहीं अब आते हैं ओवर दे टाइम धीरे धीरे जब ये चीजें होने लगी और डिवलप हुई तो इस बार्ड नामक शब्द ने एक नया मेनिंग लिया कि एक ऐसा पोईट जिसको इस्पेशली जो डिस्टिंग्विश्ट या डिस्टिंशन जिसे मिला हो जो पोईट सबसे रिफाइंड या डिस्टिंग्विश्ट जो बिलकुल अलग माना जाता हो जिसने अलग मुकाम हासल किया हो जिसने एक उचाई हासल की गई हो उसको लोगों ने बार्ड कहना शुरू कर दिया यानि कि एक उचे दर्जे के पोईट को जिसने अपना एक मुकाम हासल करके जगह बनाई हो पोईट समाज में या सोसाइटी के अंदर या कम्यूनिटी के अंदर लिटरी कम्यूनिटी के अंदर उसको बार्ड कहा जाने लगा तो अब बड़े बड़े लोगों को अलग अलग बार्ड कहा गया है तो मैं आपको कुछ important दो-तीन बार्ड बता रहा हूँ उनको आप ध्यान से सुनिएगा question आसकते exam में बार्ड ओफ A1 आप सब जानते हैं William Shakespeare को कहा गया क्योंकि A1 नदी के किनारे उनका जो है जन्म हुआ था और उसके बाद Wordsworth को कहा जाता है The Bard of Rydal Mount आप याद रखेगा Rydal Mount R-Y-D-A-L-M-O-U-N-T Wordsworth को कहा जाता है Bard of Rydal Mount और जब Robert Bunz की बात आते है तो Robert Bunz को कहा जाता है Bard of Ayrshire A-Y-R-S-H-I-R-E तो ये तीनों बार्ड बहुत important है exam के point of view से तो आज की date में Bard जो है वो एक point of distinct style या अब एक उचे दरजे का point जो सबसे अलग जिसने मुकाम हसल किया हो और जिसको एक उचा मुकाम हसल हो उसे Bard का जाता है तो Bard शब्द के सफर के सुरुवात कहां से हुई थी और वो किस तरीके से change हुआ और कौन कौन से तीन बहुत ज़्यादा famous Bard है वो मैंने आपको बता है इसके अलावा भी कई लोगों को Bard के उपादियों और Bard कहा गया है जो आप धूट सकते हैं और उसे पढ़ सकते हैं लेकिन फिलहाल Bard शब्द को clear करने के लिए ये lecture काफी रहेगा So I hope कि आपको Bard शब्द बिल्कुल clear हुआ होगा और आपसे फिर मिलेंगे नई lecture में literature के तब तक के लिए विदा लेता हूं लेकिन like, subscribe करना भूले और आप लोगों के like और subscribe से ही we exist here and we are here because of you So I hope that you all will like and subscribe and keep forwarding the videos to your friend and all the persons who are somehow literary pursuits either for career or for their interest Thank you, have a nice day